हेलो दोस्तो परदेसी फ्लाइट यूटूब चैनल पर आप सभी का विलकम है दोस्तो फ्लाइट और ट्रिवल्स को लेकर कुछ बहुत ही जरूरी अपडेट है भारत में नए साल में नई एरलाइंस दस्तक देने जा रही है इसके लाव सिंगापूर फ्लाइट को लेकर फ्लाइट शुरू किये लेकिन विदेसी फ्लाइट अभी भारत क्यों नहीं आना चाहते है साथ में को वैक्सीन को लेकर भी जरूरी अपडेट है दो और देसों ने को वैक्सीन को मनजूरी दे दिये इन सब पर में बात करूँँगा लेकिन उससे पहले आप अब अधिक्तम 200 सीटर के यह फ्लाइट होंगे 22 फ्लाइट के लिए आडर कर दिया गया है आकासा एलाइट की तरब से अपडेट दीगे गई है आकासा एलाइस भारत के बिजनेस मैन राकेश धुनजुनवाला की है राकेश धुनजुनवाला कुछ महीने पहले भारतिय परधान मंतरी नरेंदर मोधी से मिले थे उसके कुछ समय के बाद भारत के सीविल एवेशन मंतराले ने आकासा एलाइस को एनोसी भी जारी कर या उसके बाद से साफ हो गया कि आकासा एलाइस अगले साल से भारत में 10 तक दे देगी तो अब दोस्तों अपडेट आ चुकी है कि आकासा एलाइस ने 52 विमान आडर कर दिया है और अगले साल से आकासा एलाइस चलने लगेगी भारतिया डोमेश्टिक में अभी तक VTLS यानि Vaccinated Travel Land के तहट पाच और देसों को सामिल कर लिया है जिसमें इंडिया, इंडोनेशिया, कतर, सौधी अरब और UAE सामिल कर लिये गें इंडिया और इंडोनेशिया के लोग VTLS के तहट 29 नौंबर से ट्रिवल कर सकेंगे सिंगापूर के लिए और ये ट्रिवल कोरंटी फिरी होकर ट्रिवल कर सकेंगे VTLS में इंडिया और इंडोनेशिया को सामिल कर लिया गया इसके लाबा कतर, सौधी अरब और UAE को भी सामिल कर लिया गया यहां के लोग 6 दिसम्बर से कौरंटीन फिरी होकर ट्रिवल कर सकेंगे तो दोस्तो ये सिंगापूर को लेकर अपडेट है कि सिंगापूर ने VTLS के तहट इंडिया, इंडोनेशिया, कतर, सौधी अरबिया और UAE को सामिल कर लिया इंडिया के लोग 29 नॉंबर से कौरंटीन फिरी होकर सिंगापूर के लिए ट्रिवल कर सकते हैं अगर वो फुली वैक्सिनेटेड है तो इसके लाओ दोस्तों 15 अक्टूबर से भारत ने टूरिस्ट वीजा भी रिजियूम कर दिया था शुरू कर दिया था लेकिन सर्त ये थी कि टूरिस्ट वीजा पर अभी इंडिया में वही लोग आ सकते थे जो लोग चार्टर फ्लाइट से इंडिया में आएंगे और फ्ला आई गई है वो क्रियेटिव ट्रिवल्स के जॉइंड मेंजिंग डायरेक्टर राजीयू कोहली और इसके लावा ट्रिवल एजन्ट एसोसिएसेंट अप इंडिया की जो प्रेसिडेंट है जियोती मायल साथ में टूर आपरेटरसाप इंडिया के प्रेसिडेंट रही है और बंदे भारत मिसन के तहर फ्लाइटे आ रही है उन्होंने काई कि एर बबल एग्रिमेंट के तहर जो फ्लाइटे चल रही है उन फ्लाइटों की टिकेट बहुत महेंगे हैं एक का चार है उन फ्लाइटों का टिकेट इसलिए विदेशी परेटक अभी भारत का रु जब पाबंदी हटेगी तभी विदेशी परेटक भारत का रूख करेंगे अन्ने था इस पाबंदी के अंतरगत भारत में विदेशी परेटक नहीं आ पाएंगे तो 30 नौमबर तक भारत ने नार्मल कमर्सियल इंटरनेशनल सेडियूल फ्लाइट पर पाबंदी लगाई कई बड़े देशों के बाद अब और दो देशों ने को वैक्सिन को मानता दे दिये ये देश हैं न्यूजिलेंड और तुर्की तो न्यूजिलेंड और तुर्की में भी अब को वैक्सिन को मानता मिल गई है यहाँ पर आप को वैक्सिन लगवा कर भी आब आप टिरवल कर सकते हैं जिन देशों ने अभी तक को वैक्सीन को मानता नहीं दिये इसके संबन्द में भारत के विदेश मंतराले के जो इस पोग परसन है अरिंदम बाक्षी उन्होंने कहा है कि को वैक्सीन को डबूल एचो से मानता मिलने के बाद हम हर देश के साथ में बातचीत कर रहे है कि वो हर देश को वैक्सीन को मानता दे जिन्होंने अभी तक मानता नहीं दिये और इंदम बाक्षी की तरफ से कहा गया है कि को वैक्सीन को अलग अलग देश जल्द ही मानता देंगे इस संबन्द में हम लगातार परियास कर रहे हैं लेकिन दोस्तों हम सबको इंतजार है क साथी अरब इसके लावा कोई, कतर और दुबाई भी कोव एक्सिन को जल्द से जल्द मानता दे क्योंकि यहाँ पर भी ट्रिवल करने वालों की संख्या काफी जादा है और इंडिया में काफी सारे लोगों ने कोव एक्सिन को भी लगवा रखी है जो लोग इन देसों में ट्रिवल करना चाहते हैं तो बाराल दोस्तों कोव एक्सिन को लेकर अपडेट यह है कि अभी न्यूजिलेंड और तुर्की ने भी कोव एक्सिन को मानता दे दी है बाराल दोस्तों यह आज की कुछ अपडेट थी आगे और कोई अपडेट होगी फ्लाइट और ट्रिवल से जुड़ी हुई इसके लबाँ आपके काम के लाइक कोई और खबर होगी तो वो आप तक पहुँचाए जाएगी इसके लिए आप परदेशी फ्लाइट यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं बिलेंगे नेक्स वीडियो में तब तक आप अपना ख्याल लखिए खुश रहिए गुड बाई